अस्सलाम वालेकुम and welcome to INFOTECH COMPUTER ITC। मैं हूं शायान सिद्दीकी और आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कलर्स के बारे में कि एग्जाम्पल के तौर पर कि अगर हमें Taskbar का कलर चेंज करना हो, Start Menu का कलर चेंज करना हो या ओवरऑल अपने लैपटॉप या कंप्यूटर की थीम डार्क मोड में कन्वर्ट करनी हो। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे मोबाइल्स में आपको एक ऑप्शन मिलता है डार्क थीम का, कि उससे आप अगर वो आप अप्लाई कर लो आपका पूरा का पूरा मोबाइल डार्क थीम में कन्वर्ट हो जाता है। हर चीज़ जो सॉफ्टवेयर जो एप्लीकेशन कुछ भी आप खोलते हो वो आती है ब्लैक मोड में। तो ये किस तरह से होगा, ये लैपटॉप में आप किस तरह से कर सकते हो, तो आज की क्लास में हम यही सब सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करो, आप डेस्कटॉप पे करोगे राइट क्लिक, आपके पास एक मेन्यू ओपन होगा जिसे कहते हैं पॉपअप मेन्यू, और आप जाओगे यहाँ से पर्सनलाइज ऑप्शन में। प्रीवियस क्लास अगर आप लोग देख कर आए हों तो उसमें हमने पढ़ी थी ये सारी सेटिंग्स के बैकग्राउंड किस तरह से चेंज कर सकते हैं, ये तीन टाइप्स क्या होती हैं, किस तरह से चेंज करना है, स्लाइड शो वगैरह वगैरह, ये सब हम देख कर आए थे। और अगर आपको ये देखनी हो, सीखना हो तो प्रीवियस क्लास आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको हर वीडियो मिल जाएगी सीक्वेंस वाइज, ठीक है। तो यहाँ से आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कलर्स के बारे में। तो यहाँ से मैं आ जाता हूँ कलर्स में। कलर्स में आने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया हुआ है चूज your colour. अभी हमारे पास जो कलर हुआ हुआ है वो हुआ हुआ है कस्टम। पहले हम कस्टम पे बात कर लेते हैं, then फिर हम लाइट या डार्क पे बात करेंगे, ये चीज़ क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भाई choose your default Windows colour, कि अगर आपकी विंडो का अगर कोई भी कलर ना हो तो उसका डिफ़ॉल्ट कलर मैं कौन सा रखूँ। अभी ये हुआ हुआ है डार्क, ठीक है। मैंने कहा भाई लाइट कर दो, तो देखें क्या होगा। ये देखें Taskbar का कलर जो है लाइट हो गया। ऐसे मैं Start Menu ओपन करूँगा, इसका कलर भी देखें लाइट सा हो गया, ठीक है। और अगर मैं इसको डार्क कर देता हूँ तो देखें आपके सामने इसकी चेंजेस आपको नज़र आएंगे। ये देखें ये भी डार्क डार्क आ रहा है, ठीक है। कोई कलर नहीं है, ये लाइट और डार्क है सिर्फ, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने विंडोज़ के डिफ़ॉल्ट मूड बता सकते हो, डार्क या लाइट में। ये कोई कलर्स नहीं है, ये जस्ट डार्क और लाइट है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से मैं आ जाता हूँ choose your default app mode. तो इसका मूड क्या हुआ हुआ है, लाइट। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं गया Start Menu में और यहाँ से मैंने ओपन कर लिया कैलकुलेटर। जैसे ही मैंने कैलकुलेटर ओपन किया तो देखें ये आ रहा है अभी लाइट थीम में, सही है। मैं आया यहाँ पे, मैंने इसको कहा भाई डार्क कर दो, लेकिन जैसे ही मैंने इसको डार्क किया तो मेरी जितनी भी चीज़ें जो भी मैं खोलूँगा ना वो देखें सब डार्क खुलेंगी, चाहे वो गूगल हो या पेंट हो, वो कैलकुलेटर हो, कोई भी चीज़ हो, वो हर चीज़ डार्क खुलेगी। इसको मैं नॉर्मल कर देता हूँ, लाइट ही कर दिया मैंने। लाइट करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट। ट्रांसपेरेंट किसे कहते हैं, जैसे जिसके सामने से आपको पीछे वाली चीज़ थोड़ी बहुत नज़र आ रही हो। जैसे देखें यहाँ पर अगर आप गौर करें तो यहाँ से आपको पीछे का वॉलपेपर जो है ये थोड़ा धुंधला धुंधला सा नज़र आ रहा है, लेकिन आ रहा है नज़र, ये देखें, ठीक है। इसके अलावा अगर आप Taskbar पे गौर करो तो पीछे का कलर आपको नज़र आ रहा है। अगर मैं यहाँ से इसको ऑफ कर दूँ तो देखें यहाँ से आपको पीछे का कुछ भी नज़र नहीं आएगा, ना यहाँ से आपको पीछे का नज़र आ रहा है। देखें मैं इसको ऑन करता हूँ, इफेक्ट चेक कीजिएगा, चेंजेस देखें, ये देखें, ठीक है। तो ये आप अपनी मर्ज़ी से अप्लाई कर सकते हो, बता सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप आ जाओ नीचे तो यहाँ पर आपको दिए हैं बहुत सारे कलर्स के आप अगर किसी कलर में कन्वर्ट करना चाह रहे हो, कोई आपको लाइट मूड नहीं चाहिए, डार्क मूड नहीं चाहिए, आप कलर करना चाह रहे हो कोई भी, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है कि आप यहाँ पे इस पे चेक लगा दो, क्या करेगा खुद ब खुद कोई भी कलर पिक कर लेगा। देखें अगर मैं आपको इसकी चेंजेस दिखाता हूँ, ये देखें इसने खुद ब खुद येलो कलर पिक कर लिया, ठीक है। पहले मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, दोबारा मैं इसको ऑन करता हूँ, तो यहाँ से कोई भी कलर हमारे बैकग्राउंड में जो होगा वो कोई भी कलर पिक करके खुद ब खुद उस पर वो अप्लाई कर देगा। अगर आप चाहते हो नहीं भाई ऐसा नहीं करो, मैं कोई कलर बताऊँगा, कौन सा कलर, जैसे मैंने कहा भाई आप एक काम ये करो कि इस तरह का कलर कर दो, तो मैंने इस पर किया क्लिक। क्लिक करने के बाद देखें ये कलर अप्लाई हो गया। ये देखें यहाँ पर, यहाँ पर भी मैं कर्सर लेके जाऊँगा तो ये इसी कलर का आ रहा है, या देखें यहाँ पर भी यही कलर हो गया। या मैं देखें सेटिंग्स जब खोलता हूँ यहाँ से पर्सनलाइज की तो वही कलर आएगा जो मैंने अभी अप्लाई किया है, ठीक है। ये देखें टेक्स्ट वगैरह भी उसी कलर का हो गया जो मैंने यहाँ से बताया था। ऐसे ही मैं अगर नीचे आ जाऊँ कलर्स में, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको अपनी मर्ज़ी का कलर बनाने का ऑप्शन दिया हुआ है कि अगर आपको यहाँ से कोई कलर्स पसंद नहीं आ रहे, कस्टम कलर्स में जाओ आप, यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी का कलर बना सकते हो, जैसे हमने प्रीवियस क्लास में देखा था, ठीक है। इसके अलावा यही कलर जो आपने कलर चूज़ किया हुआ है वही कलर आप चाहते हो भाई Taskbar में भी आना चाहिए और विंडोज़ Title Bar में भी आना चाहिए, विंडोज़ के बॉर्डर्स में भी आना चाहिए, तो आप Taskbar पे इस पर चेक लगा दो। देखो Taskbar भी आपकी उसी कलर की हो गई जो आपने कलर यहाँ से पिक किया था। जैसे मैंने कहा ऐसा कलर कर दो तो देखें Taskbar भी ऐसी हो जाएगी और आपका Start Menu भी उसी कलर का हो जाएगा। मैंने कहा ऐसे ग्रे कर दो तो देखें हर चीज़ ग्रे हो जाएगी, ठीक है। इस ऑप्शन की वजह से कलर तो आपका चेंज हो ही रहा था, लेकिन इससे क्या हुआ आपकी जो Taskbar है और Start Menu जो है वो भी उसी कलर का हो जाएगा जो भी आपने यहाँ से पिक किया हुआ होगा, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं आगे आ जाऊँ तो नेक्स्ट ऑप्शन दिया हुआ मुझे Title Bar और विंडोज़ बॉर्डर का। इसमें मैं आपको पहले चेंजेस दिखाता हूँ कि अभी कैसा आ रहा है और जब मैं अप्लाई करूँगा तो कैसा आएगा। देखें अभी ये विंडोज़ किस कलर की आ रही है, इस तरह की। इसका जो ये बॉर्डर है ये आ रहा है वाइट कलर का और ये सब ऐसा दिख रहा है आपको, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, मैं गया अपनी सेटिंग्स में और यहाँ से मैंने इस पर लगा दिया चेक। अब देखिएगा, ये देख, ये थी Title Bar. Title Bar क्या होती है, जो जो भी चीज़ आपने खोली हुई होती है उसका नाम शो करती है। देखें उसी कलर की हो गई। यहाँ से मैं कोई और डिफरेंट कलर कर लेता हूँ तो देखें सारी चीज़ें, चाहे वो Start Menu हो, Title Bar हो, Taskbar हो, वो सब उसी कलर की हो जाएंगी। किस ऑप्शन से? इन ऑप्शन से। इन पे चेक आप हटा दोगे। ये कलर आपकी सिर्फ जस्ट चीज़ों पे अप्लाई होगा, Taskbar पे, Start Menu पे, Title Bar पे, इन सब पे अप्लाई नहीं होगा। जैसे यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा, या ऐसे ही आप यहाँ पे कर्सर लेके जाओगे, यहाँ पे देखें आपको शो हो रहा है ऐसा कलर, तो ये जस्ट यहीं पे अप्लाई होगा। अगर आप चाहते हो भाई ये मेरी Taskbar पे भी अप्लाई हो, Start Menu पे भी हो, तो आप इन पे भी चेक लगा दो, तो ये सब इन पे भी अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, मैं इसको अनचेक कर देता हूँ। इसके बाद अगर मैं आ जाता हूँ ऊपर और मैं चाहता हूँ भाई मुझे चाहिए कोई कलर वलर नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ मेरे पूरे लैपटॉप की थीम करवा दो डार्क, हर चीज़ जो भी मैं खोलूँ कुछ भी वो सब करवा दो डार्क। तो मैं यहाँ से आया ऊपर और मैंने इसको चूज़ कर लिया डार्क मोड। तो अब मेरे पूरे कंप्यूटर का जो मूड है वो हो जाएगा डार्क। ये देखें, कोई भी चीज़ मैं खोलूँगा, कोई भी एप्लीकेशन खोलूँगा, जैसे मैं कैलकुलेटर खोल लेता हूँ यहाँ से, देखें वो भी आएगा ब्लैक कलर में, या मैं यहाँ से खोल लेता हूँ गूगल क्रोम, तो ये भी आएगा ब्लैक थीम में। इसके अलावा कोई भी सॉफ्टवेयर मैं यहाँ से ओपन करूँगा वो आएगा ब्लैक ही थीम में। जैसा आपके मोबाइल में होता है डार्क मोड का ऑप्शन, ये भी कुछ वही है। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं चाहता हूँ भाई मुझे यहाँ से जो है डार्क मोड नहीं चाहिए, मुझे चाहिए लाइट, अच्छा लाइट कर लो आप, तो ऐसा हो जाएगा कुछ। सही है, देखें कुछ इस तरीके का हो जाएगा। अगर आप चाहते हो ये वाले कलर जो आ रहे हैं, जो लिखे हुआ आ रहा है, इन सब के कलर्स मुझे नहीं चाहिए, तो आप यहाँ से कोई भी कलर बता दो विंडोज़ का कैसा कलर होना चाहिए, वैसा कलर हो जाएगा। ठीक है, जैसे मैंने कहा ये ग्रीन कर दो, तो ग्रीन कलर का कलर अप्लाई हो जाएगा सब पे। यहाँ पर भी देखें अभी ग्रीन ग्रीन आ जाएगा, ये आ गया। ठीक है, और जितना मेरा टेक्स्ट लिखा हुआ है ये सब भी ग्रीन हो जाएगा, या मैं इस पर कर्सर लेके जाऊंगा ये भी ग्रीन आएगा। या अगर मैं राइट क्लिक करके यहाँ से पर्सनलाइज सेटिंग्स ओपन करता हूँ, देखें ये भी ग्रीन कलर का ही आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की छोटी सी क्लास आपकी समझ आ गई होगी, और कोई कन्फ्यूजन हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में आप लाजमी पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई क्लास के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।